नमस्कार, मैं हूं अखिलेश पांडे और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, दुनिया में हम फिर से भगवा लहराएंगे। आपने ये मशहूर भजन तो सुना ही होगा जिसे साल 2022 के विधानसभा चुनाव से पहले लेकर आए थे भजन गायक kanhaiya mittal. इसके साथ ही उन्होंने cm yogi adityanath की उस दौरान जमकर तारीफ भी की थी और लोग ये अनुमान लगाने लगे थे कि वो राजनीति में आएंगे तो BJP के साथ। लेकिन अब जब हरियाणा में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं तो ऐसे में उन्होंने कुछ अलग ही बयान देते हुए Congress के खेमे में जाने का ऐलान कर दिया है और इसके पीछे की वजह भी कुछ और ही नजर आ रही है। मगर खुद kanhaiya mittal उस वजह से इनकार कर रहे हैं। क्या है वो वजह जिसके चलते cm yogi adityanath के प्रशंसक कहे जाने वाले kanhaiya mittal Congress ज्वाइन करने की जता रहे हैं इच्छा? आखिर भजन छोड़कर उन्हें राजनीति से क्यों हो गया इतना लगाव? क्या उनके जो भजन भगवान को समर्पित होते हैं वो उनके लिए उनके राजनीतिक सफर की शुरुआत हैं? क्या Congress ने उन्हें कोई ऐसा विशेष उपहार देने का वादा कर लिया है जिसके लिए वे Congress के खेमे में जाने को तैयार हो रहे हैं? इन सभी सवालों के जवाब आज हम जानेंगे आज की इस स्पेशल स्टोरी में। kanhaiya mittal के राजनीति में आने और Congress ज्वाइन करने के ऐलान की हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक नजर डाल लेते हैं पतित पावनी ayodhya नगरी के उस पावन श्री Ram Mandir पर जिसको लेकर kanhaiya mittal ने अपना मशहूर भजन बनाया और उसे गाया, जिसको 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव से पहले उन्होंने जनता के सामने पेश किया। भारत के इतिहास का मध्यकाल, जब भारत के हिंदू राजा अपनी अपनी रियासत के लिए अलग-अलग हिस्सों में बंटकर कुछ कमजोर हो चुके थे, तो उस वक्त उनकी इसी कमजोरी और फूट का फायदा उठाकर उज्बेकिस्तान का एक लड़ाकू सरदार हिंदुस्तान की ओर नजर गड़ाता है और 1526 में युद्ध आदि के बल पर यहां मुगल सल्तनत की नींव डालता है। आगरा को उसने अपनी राजनीति बनाई और इसके ठीक 2 साल बाद ही उसकी नजर ayodhya पर गई, जहां श्री राम का जन्म हुआ और वो व्यक्ति था, वो डाकू था बाबर। बाबर ने अपने सेनापति मीर बाकी को पवित्र रामनगरी को तोड़ने का फरमान जारी कर दिया। अपने आका की बात मानकर मीर बाकी ने साल 1528 में उस पवित्र श्री Ram Mandir को तोड़ दिया, जहां सदियों से हिंदू समाज के लोग श्री राम भगवान की पूजा अर्चना किया करते थे। इसके बाद इसी Ram Mandir के मलबे से इस विदेशी आक्रांता ने वहां एक मस्जिद खड़ी करवाई, जिसे नाम दिया गया बाबरी मस्जिद।
हिंदुओं में इस बात को लेकर गुस्सा, दुख, पीड़ा कई सालों तक बना रहा और श्री राम की कथाओं, मंदिर के निर्माण की अपनी इच्छाओं व बाबर के उस कुकृत्य को अवधि गीतों और मैथिल लोक कथाओं में जीवित रखा यहाँ के लोगों ने। फिर जब वक्त ने करवट ली तो वक्त के साथ मुगलों का सूरज डूबता गया और साल अठारह सौ सत्तावन का वो समय आया जब हिंदुस्तान में अंग्रेजों का उदय होने लगा था। उस समय ayodhya में डेरा डाले साधु संतों व वैरागियों ने बाबरी मस्जिद के बाहरी हिस्से पर कब्जा कर चबूतरा बना लिया और भजन पूजन करने लगे। फिर धीरे-धीरे वक्त बढ़ता गया, श्री Ram Mandir निर्माण की लड़ाई और भी परवान चढ़ती गई और अदालतों तक जा पहुंची। आजादी से पूर्व की लड़ाई आजादी के बाद भी सालों तक चलती रही। इस लड़ाई में कभी मुलायम सिंह यादव की सरकार में कार सेवकों पर गोलियां चलाई गईं तो कभी कार सेवकों से भरी ट्रेन में आग लगाकर उन्हें मौत के घाट उतारने का काम किया गया। किसी ने अपने प्राणों की आहुति दे दी तो किसी ने अपने जीवन को पूर्णतः श्री राम के मंदिर निर्माण की लड़ाई में समर्पित कर दिया। फिर लगभग 500 सालों की लंबी लड़ाई और कानूनी उठापटक के बाद 5 नवंबर 2019 का वो दिन आया जब अंततः हिंदुओं को सालों से इस दिन का इंतजार था जिस दिन एक महत्वपूर्ण निर्णय आया। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ayodhya पर फैसला सुनाया और ayodhya की विवादित जमीन पर हिंदुओं का अधिकार करार दे दिया। और फिर 22 जनवरी 2024 को नए बने भव्य मंदिर में प्रभु श्री राम की मूर्ति की स्थापना कराकर उसकी प्राण प्रतिष्ठा की गई। इसी फैसले और मंदिर के निर्माण के बीच एक भजन आया जो यूपी विधानसभा चुनाव से पूर्व जनता तक पहुंचा और वो गीत था जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, दुनिया में हम फिर से भगवा लहराएंगे। और ये गीत गाने वाले थे मशहूर श्याम भजन गायक kanhaiya mittal। लेकिन अब यही kanhaiya mittal ये ऐलान कर चुके हैं कि वो Congress में शामिल होना चाहते हैं। कन्हैया ने बीते दिवस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक पर एक वीडियो पोस्ट की और कहा, आज सुबह मेरे एक मित्र का फोन आया, उनसे मैंने कहा कि हो सकता है कि मैं Congress ज्वाइन करूं, क्योंकि मुझे लगता है कि Sanatan की बात करने वाला एक ही दल ना हो, हर दल से Sanatan की बात हो। इसीलिए मन में इच्छा हुई कि हम Congress ज्वाइन करें और भाजपा से हमारा कोई ऐसा मतभेद या मनभेद नहीं है। दरअसल कहा यह भी जा रहा है कि kanhaiya mittal हरियाणा की पंचकूला सीट से BJP का टिकट चाह रहे थे, लेकिन उन्हें BJP ने यानी BJP पार्टी ने टिकट नहीं दिया, जिसकी वजह से उन्होंने Congress के खेमे में जाने का फैसला कर लिया। हालांकि खुद kanhaiya mittal ने इस बात से इनकार किया है, लेकिन यहां गौर करने वाली बात यह है कि अगर kanhaiya mittal Congress ज्वाइन करते हैं तो उनके लिए Congress में कैसा भविष्य होगा।
क्योंकि ayodhya को लेकर उनका मशहूर भजन उनकी पहचान बन चुका है। और इतना ही नहीं बल्कि उस भजन को 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव में भाजपा के पक्ष में भरपूर मात्रा में प्रचार प्रसार के लिए इस्तेमाल किया गया था और साल 2024 के चुनाव से पहले भी उसका भरपूर इस्तेमाल किया गया। वहीं अब जब एक ओर kanhaiya mittal Congress में जाने की इच्छा प्रकट कर चुके हैं, तो वहीं दूसरी ओर यूपी में भी विधानसभा के उपचुनाव होने वाले हैं। यूपी में विधानसभा की जिन 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, उनमें एक महत्वपूर्ण सीट है ayodhya की और वो सीट है milkipur विधानसभा की सीट। ऐसे में यदि देखें तो जिस Ram Mandir को लेकर kanhaiya mittal ने यह भजन लिखा और स्वयं cm yogi adityanath के सामने उन्हें समर्पित करते हुए ही इस भजन को प्रस्तुत किया, वही kanhaiya mittal अब Ram Mandir के खिलाफ 24 वकीलों की फौज खड़ी करने वाली Congress पार्टी को ज्वाइन करने की इच्छा जाहिर कर रहे हैं और बात कर रहे हैं। kanhaiya mittal के इस ऐलान पर राजनीतिक बयानबाजी भी शुरू हो चुकी है, लेकिन अगर ध्यान दें तो कहीं ना कहीं Congress सपा का इंडी गठबंधन kanhaiya mittal के इस ऐलान को राजनीतिक रूप से भुनाने के प्रयास में लगा हुआ है, क्योंकि मुद्दा ayodhya के milkipur विधानसभा सीट के उपचुनाव का है। हालांकि kanhaiya mittal आधिकारिक रूप से भाजपा के प्रचारक तो नहीं रहे, लेकिन इसके बावजूद भी वो cm yogi adityanath और पीएम मोदी के पक्ष में ही हमेशा नजर आए हैं। अब उन्हें जब भाजपा ने हरियाणा की पंचकूला सीट से टिकट नहीं दिया तो लाजमी है कि उनकी प्रतिक्रिया सामने आए और हुआ वही। बहरहाल ayodhya की milkipur सीट पर खुद cm yogi adityanath पूरी तरीके से एक्टिव हैं और इस सीट पर मुकाबला भी काफी दिलचस्प होने वाला है। लोकसभा चुनाव में फैजाबाद लोकसभा सीट से अवधेश प्रसाद के सांसद बनने के बाद milkipur विधानसभा सीट के रिक्त हो जाने के चलते अब यहां उपचुनाव होने वाले हैं। अगर चुनावी समीकरणों की बात करें तो साल 1991 से milkipur सीट पर सपा का कब्जा बना हुआ है, लेकिन इस बार BJP खास करके cm yogi adityanath इस सीट पर सभी प्रकार से नजर बनाए हुए हैं और BJP के पाले में इसे लाने की कोशिश में लगे हुए हैं। अब ऐसे में kanhaiya mittal का Congress में जाने का ऐलान उनके लिए कितना फायदेमंद है और कितना नुकसानदेह, ये वक्त बताएगा। लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि Congress मात्र उन्हें एक झुंझुना पकड़ाकर उनका भविष्य अंधेरे में ले जाए। फिलहाल ये उनका निजी फैसला है और निजी फैसले में किसी प्रकार की दखलंदाजी नहीं होती है। बहरहाल इस स्पेशल स्टोरी में बस इतना ही। अभी के लिए दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे एक नई कहानी नए किस्से के साथ। बने रहें कैपिटल टीवी के साथ।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।